हेलो एवरीवन, आज हम बात करेंगे AMH हार्मोन के बारे में, जिसे एंटी मुलेरियन हार्मोन भी कहते हैं। ये हार्मोन क्या है और इसका हमारे शरीर पर किस तरह से असर पड़ता है और क्या इसका महत्व है, तो हम बताना चाहेंगे कि जो एंटी मुलेरियन हार्मोन है ये हमारे शरीर में ओवरी से निकलने वाला एक हार्मोन्स है, जिसका मुख्य जो असेसमेंट होता है कि ओवेरियन रिजर्व कितना है, उस महिलाओं में अंडा बनने की क्षमता कितनी है, वो उससे हम लोग एसेस करते हैं। कभी-कभी देखते हैं कुछ महिलाओं में AMH की संख्या काफ़ी कम रहती है और किसी-किसी में बहुत ज़्यादा होती है। नॉर्मल रेंज जो इसका है वो 2.5 टू 4 होता है, जिसमें कि उसकी फर्टिलिटी जो है वो काफ़ी अच्छे से देखी जाती है। लेकिन अगर AMH का वैल्यू कम होता है, उसमें भी एक बहुत बड़ी समस्या ओव्यूलेशन और फर्टिलिटी को लेकर होता है। और जब 4 से ज़्यादा होता है तो उसमें भी हमारे जो क्वालिटी ऑफ oocytes है वो भी अफेक्ट करते हैं। AMH का जो शरीर में रेंज है वो बिल्कुल ही इम्पोर्टेंस रखता है जब भी हम फर्टिलिटी की बात करते हैं। तो अब AMH किस किस कारण से ये अफेक्ट होता है, तो ये जो AMH का वैल्यू है वो उम्र के साथ घटता चला जाता है। जैसे जैसे हम मेनोपॉज की तरफ बढ़ते हैं तो उसमें AMH का वैल्यू घटने लगता है। साथ ही साथ कुछ क्रोनिक जो बीमारियां हैं, जैसे कि हमारा ट्यूबरक्लोसिस है, या फिर कुछ महिलाएं हैं जो बहुत फिजिकली फिट नहीं है, न्यूट्रिशनल कोई डेफिशिएंसी है, वीकनेस है, तो वैसे कंडीशन में भी देखा जाता है कि उसकी AMH की वैल्यू भी कम पाई जाती है। बात करेंगे कि AMH को बढ़ाने के लिए हमारे पास क्या उपाय हैं। तो आमतौर पर एक न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट हम लोग यूज़ करते हैं ताकि उसका AMH को हम लोग बढ़ा सके, उससे क्वालिटी ऑफ जो एग्स है और number of eggs, quality of eggs वो सारा काफ़ी अच्छा हो सके, ताकि उससे जो बनने वाले जो एम्ब्रियो हैं वो काफ़ी अच्छी क्वालिटी का हो और वो टिल टर्म प्रेगनेंसी जो है एक फ्रूटफुल प्रेगनेंसी में वो कंटिन्यू कर सके। अदरवाइज़ अगर AMH अच्छे नहीं होते हैं तो क्वालिटी ऑफ एम्ब्रियो भी नहीं बनते हैं और उसका जो इफ़ेक्ट होता है वो मिसकैरेज और या नहीं तो हमारा वो प्रेगनेंसी में उसको बीच में भी रिकरेंट एबॉर्शन या तो फिर कंटिन्यूएशन ऑफ प्रेगनेंसी में काफ़ी दिक्कतें होती है। तो AMH हमारे शरीर का एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट हार्मोन है और जो एसेस करता है कि हमारा जो फर्टिलिटी है वो कितना प्रिजर्व है, कितना संचित है हमारे शरीर में। धन्यवाद।